Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके Ignou assignment स्टेटस के बारे में, क्योंकि दोस्तों आप में से जिन भी स्टूडेंट्स ने जून 2020 टर्म एंड एग्जामिनेशंस के लिए अपने असाइनमेंट्स सबमिट किए थे, दोस्तों आपके असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस के रिसीव्ड स्टेटस को Ignou की वेबसाइट पे अपडेट करना स्टार्ट कर दिया गया। जैसे कि दोस्तों प्रूफ के तौर पे आप यहाँ पे एक स्टूडेंट का सबमिशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं session June 2020 receive to be processed 23 July 2020। ऐसे ही दोस्तों इनके बाकी के दो सब्जेक्ट भी अपडेट किए गए हैं, E H I one, E H I two June 2020 session के लिए 23 जुलाई को। दोस्तों ये सबमिशन स्टेटस अभी लेटेस्ट अपडेट किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे इसे बैक डेट में अपडेट कर दिया गया। आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका असाइनमेंट का सबमिशन स्टेटस भी अपडेट कर दिया गया होगा। सो दोस्तों आप भी अपना सबमिशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। दोस्तों अभी आगे वीडियो में मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से आपको अपना असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस चेक करना है। सो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी तरफ से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि Ignou से रिलेटेड जब भी कोई ऐसी वीडियोस अपलोड की जाए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों चेक करने का तरीका बताने से पहले मैं आपके साथ में एक नोटिफिकेशन शेयर करना चाहूँगा जो कि Ignou की तरफ से 30 जुलाई को रिलीज़ किया गया था। दोस्तों इस नोटिफिकेशन में ये लिखा हुआ है कि आपके जो असाइनमेंट्स आप अपने अपने स्टडी सेंटर पे सबमिट करवाते हैं, उनकी चेकिंग होने के बाद में उन्हें मैक्सिमम एक साल तक आपके स्टडी सेंटर पे महफूज रखा जाएगा, उन्हें सुरक्षित रखा जाएगा, उसके बाद में उन्हें फेंक दिया जाएगा। मतलब दोस्तों आपने जो अपने असाइनमेंट सबमिट किए थे, अगर आपका सबमिशन स्टेटस या फिर आपके मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट नहीं हो पाते हैं तो आप इसके लिए टाइम पे ही एक्शन ले लें। आप टाइम पे ही जाके अपने स्टडी सेंटर पे पता कर लें कि आपके मार्क्स अपडेट क्यों नहीं हुए, क्योंकि बाद में आपके असाइनमेंट्स को फेंक दिया जाएगा और आपको फिर से असाइनमेंट जमा करवाने के लिए बोल दिया जाएगा। दोस्तों अभी बात करते हैं कि आपको अपना सबमिशन स्टेटस किस तरीके से चेक करना है। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में या अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में गूगल का होम पेज ओपन कर लीजिए। यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली सर्च करना होगा Ignou assignment सबमिशन स्टेटस। जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे तो आपके सामने काफ़ी अलग-अलग रिजल्ट्स होंगे, लेकिन दोस्तों आपको सबसे ऊपर दिया हुआ है Ignou assignment स्टेटस। आप इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा।
लेकिन फ्रेंड्स, आप में से काफ़ी ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका कि टेन डिजिट का इनरोलमेंट नंबर दे दिया गया। फ्रेंड्स, जिन भी स्टूडेंट ने जनवरी 2020 सेशन से एडमिशन लिया है उन सभी के टेन डिजिट के इनरोलमेंट नंबर दिए गए हैं, उसे यहाँ पे बाद में अपडेट कर दिया जाएगा, क्योंकि जनवरी 2020 सेशन के किसी भी स्टूडेंट ने अभी तक अपने असाइनमेंट सबमिट नहीं किए। आप सभी को अपने असाइनमेंट अभी सितंबर के महीने में जमा करवाने होंगे, इसलिए आपके स्टेटस को बाद में अपडेट किया जाएगा। उस टाइम पे Ignou के पेज को भी अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप अपना सबमिशन स्टेटस चेक करने के लिए सिंपली अपने नाइन डिजिट के इनरोलमेंट नंबर इंटर करेंगे। इनरोलमेंट नंबर इंटर करने के बाद में यहाँ पे आपको सेलेक्ट को क्लिक करके अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना होगा। दोस्तों, आपका जो भी प्रोग्राम कोड है आप सही प्रोग्राम कोड का चयन करें, अदरवाइज़ आपका यहाँ पे सबमिशन स्टेटस ओपन नहीं हो पाएगा। जैसे कि दोस्तों, ये एक स्टूडेंट है बीपीपी के, तो इनके लिए इन्होंने बी डबल पी को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में जैसे ही आप सबमिट को क्लिक करेंगे तो आपका सबमिशन स्टेटस भी कुछ इसी टाइप से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपके कोर्सेज के कोड दिए हुए हैं, जिन भी कोर्स के लिए आपने अपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं, जिस भी सेशन के लिए आपने अपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं वो सेशन यहाँ पे लिखा होगा। स्टेटस में दिया होगा रिसीव टू बी प्रोसेस्ड। अगर आपने अभी अपने असाइनमेंट लेटेस्ट जमा किए हैं तो यहाँ पे रिसीव टू बी प्रोसेस लिखा होगा। अगर आपके मार्क्स आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिए जाते हैं तो यहाँ पे लिखा होगा check grade card status for details. इसके आगे यहाँ पे डेट दी होगी जिस दिन इस स्टेटस को अपडेट किया गया है। सो दोस्तों, आप भी अपना सबमिशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं। जनरली दोस्तों, आपके असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस को आपके असाइनमेंट जमा करवाने के कम से कम डेढ़ से दो महीने के बाद में अपडेट किया जाता है। जैसे कि आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने मार्च के महीने में अपने अपने स्टडी सेंटर्स पे ऑफलाइन अपने असाइनमेंट्स सबमिट कर दिए थे, तो ज़्यादातर उन्हीं स्टूडेंट्स के असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस को अभी अपडेट करना स्टार्ट किया गया है। आप में से काफ़ी ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने लॉकडाउन होने के बाद में अपने असाइनमेंट्स को ऑनलाइन सबमिट किया होगा। तो दोस्तों, ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स के असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस को अपडेट करने में अभी कुछ और दिन लग सकते हैं। इसलिए दोस्तों, आप अपना सबमिशन का स्टेटस चेक करने के टाइम पे बिल्कुल भी पैनिक ना हो। अगर आपका सबमिशन स्टेटस अपडेट नहीं किया जाता है तो आप यहाँ पे कुछ टाइम का इंतज़ार कर लीजिए, उसके बाद में आपके सबमिशन स्टेटस को अपडेट कर दिया जाएगा। जनरली दोस्तों, आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि सिंपली गूगल पे सर्च करते हैं कि how to check IGNOU assignment submission status, तो आपको यहाँ पे काफ़ी इस टाइप के ऑप्शंस मिल जाएंगे जिसमें यह बताया गया होगा कि आप अपने असाइनमेंट्स जमा करवाने के बाद में 24 से 28 दिन का वक्त ले लीजिए और उसके बाद में आपके सबमिशन स्टेटस को अपडेट कर दिया जाता है। दोस्तों, मैं आपको क्लियरली बोलता हूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आपके असाइनमेंट को जमा करने के बाद में कम से कम डेढ़ से दो महीने का वक्त लग जाता है, मतलब कम से कम 45 टू 60 डेज़ लग जाते हैं आपके असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस को Ignou की वेबसाइट पे अपडेट करने के लिए। इसलिए आप इसके बारे में ज़्यादा टेंशन ना लें। जब भी आपको अपना असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस चेक करना हो तो आप सिंपली जो Ignou की ऑथोराइज वेबसाइट है, जिसके बारे में मैंने आपको ये बताया, दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो वहां से भी डायरेक्टली इस लिंक को ओपन करके और अपने असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस को चेक कर सकते हैं। आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनका सबमिशन स्टेटस अपडेट कर दिया गया होगा और काफ़ी स्टूडेंट्स का अपडेट करना अभी भी बाकी रह गया है। साथ ही दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आपने अगर अपने पांच असाइनमेंट एक साथ जमा किए थे तो पांचों का सबमिशन स्टेटस यहाँ पे अपडेट हो जाए। हो सकता है कि उनमें से दो या तीन अपडेट कर दिए जाएं, बाकी के जो बचे हुए सब्जेक्ट हैं उन्हें भी आने वाले कुछ दिनों में अपडेट कर दिया जाएगा। इसलिए आप टाइम टाइम पे अपने सबमिशन स्टेटस को चेक करते रहिएगा। आप में से काफ़ी ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने आज तक अपना कोई भी असाइनमेंट जमा नहीं करवाया। फ्रेंड्स, इसके बारे में मैंने आपको पहले वीडियोस में बताया हुआ है कि जब तक आप अपने असाइनमेंट्स जमा नहीं करवा देंगे, जब तक आप अपने असाइनमेंट्स में पास नहीं हो जाएंगे और आपके थ्योरी पेपर्स में पास नहीं हो जाएंगे, तब तक आपकी डिग्री कंप्लीट नहीं हो पाएगी। इसलिए आप अपने असाइनमेंट्स को टाइम पे जमा करवा दीजिए। अगर आपके पुराने कोई भी पेंडिंग असाइनमेंट्स हैं तो आप उन्हें अभी 30 सितंबर तक जमा करवा सकते हैं। और जिन भी स्टूडेंट्स को अपने असाइनमेंट्स बनाने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, वो सभी स्टूडेंट्स मुझसे WhatsApp पे कांटेक्ट करके अपने असाइनमेंट्स के सॉल्यूशन PDF मुझसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। सो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में WhatsApp ग्रुप्स में, फेसबुक पे शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you friends.